नमस्कार, Asim Aryavart में आपका स्वागत है। मेरा नाम है गौरव और दिन निकल आया तो उसके बाद जो कल के भूकंप के बाद हालात जो बने हैं उस पर अच्छी खासी अब डिटेल से हम बात कर सकते हैं, क्योंकि कल रात अंधेरे में पता नहीं चलता है कि किस तरह से जो हालात बने या नुकसान हुआ है। अब जो भूकंप की तीव्रता थी वो रिक्टर स्केल पे 6.56 बताई जा रही है, जो कि अफगानिस्तान में एपिसेंटर है, वहाँ नापा गया था। तो भूकंप के साथ ऐसा होता है कि आप अगर किसी शांत तालाब में पत्थर फेंकते हैं तो उसके बाद जो रिपल इफेक्ट पैदा होता है, वेव्स आफ्टर वेव्स आते हैं, तो जैसे जैसे वेव्स आगे बढ़ते हैं वो आगे जाके उनकी इंटेंसिटी कमज़ोर होती जाती है। तो वही बात यहाँ पे भी निकल के सामने आ रही है। तो जो 6.6 अगर अफगानिस्तान में महसूस हुआ है तो वो कमज़ोर होते होते दिल्ली में बहुत कम उसकी तीव्रता रहेगी। तो ये अच्छी बात है, भगवान की कृपा से कोई ख़ास नुकसान देखने को नहीं मिला है। और एक न्यूज़ यही आई है कि Pakistan में कुछ 12 लोगों की मरने की संभावना जताई जा रही है अब बाहर, और ये कोई भी मरे तो वो अच्छा नहीं होता, लेकिन फिर भी अगर ओवरऑल देखें, क्योंकि हमने अभी कुछ महीने पहले ही विटनेस किया है कि तुर्की में जो भूकंप आया था उसमें लगभग 50,000 से ऊपर लोगों के मरने की बात बताई गई थी। वहाँ की इंटेंसिटी 7.8 थी। तो इसीलिए अच्छी बात है, भगवान की कृपा सब पे रही कि यहाँ पे उतना नुकसान नहीं हुआ। खासकर अगर अफगानिस्तान के इलाकों में जो कहें वहाँ पे भी उतना ज़्यादा कोई न्यूज़ निकल के सामने नहीं आ रही है। खैर ये तो सब हो गया। कल रात लोग डर के मारे ही बाहर खड़े थे अपने घरों से, क्योंकि ये डर बना रहता है कि भूकंप के जो झटके हैं वो बार बार महसूस होते हैं। ये एक बार की स्थिति नहीं होती, कभी कभी तो 4-5 बार आ जाते हैं एक ही टाइम में, और वो घंटों घंटों के हिसाब से की देरी पे आते हैं। तो ये भी एक डरावनी बात थी, लेकिन खैर सब कुछ अब ये क्लियर हो गया है, उतना नुकसान देखने को नहीं मिला। अब यहाँ पे मैं आपके सामने एक पाकिस्तानी एंकर की बात रखूँगा। ये एंकर एक Pakistan के मेजर टीवी चैनल पे आते हैं और उस समय ये कार में थे और वहाँ पे ही इन्होंने लाइव शुरू कर दिया था जब इन्हें झटके महसूस हुए थे।
पूरा।
तो हम इनकी बात अभी सुनेंगे। चलिए देखते हैं पहले इसको, उसके बाद इसके बारे में आगे बात करते हैं।
और लाइव आने की वजह नाज़रीन ये है कि अभी थोड़ी देर पहले Pakistan में एक ज़लज़ला आया है, बहुत बड़े पैमाने का ज़लज़ला आया है। 7.7 रेक्टर स्केल का ये ज़लज़ला बताया जा रहा है। इसका मरकज़ मुल्क से बाहर था। ये एक बड़ा ज़लज़ला था। अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक, <clears throat> क्योंकि अभी बिल्कुल रिसेंटली ये ज़लज़ला आया है, मुझे ये नहीं पता कि इसमें नुकसान हुआ कितना हुआ, <clears throat> क्योंकि रिपोर्ट्स ऐसा ऐसा आना शुरू होती हैं, लेकिन ये बहुत खौफनाक ज़लज़ला था। मैं दोबारा बता रहा हूँ आपको नाज़रीन, ये ज़लज़ला था 7.7 रेक्टर स्केल का। तुर्की में जो ज़लज़ला आया है और शाम में जो ज़लज़ला आया जिसने इतने बड़े पैमाने पर तबाही मचाई है नाज़रीन, वो ज़लज़ला था 7.8 रेक्टर स्केल का। <clears throat> सिर्फ एक रेक्टर स्केल का फर्क है नाज़रीन। मैं गाड़ी में था और गाड़ी में मुझे ज़लज़ला, खड़ी गाड़ी में मुझे ज़लज़ला महसूस हुआ। मैंने फटाफट वीडियो बनाने की सोची, मैं लाइव आ गया। उसकी वजह नाज़रीन ये है क्योंकि मैंने आपको जब टर्की का ज़लज़ला आया था आज से महीना डेढ़ पहले, मैंने आपको ये बताया था कि मेरी पेशगोई नहीं है, क्योंकि ये मैंने पढ़ा था। ये बाकायदा स्वीडन के अंदर एक कॉन्फ्रेंस हुई थी, उसमें जिक्र किया गया था कि जो America की हार्प टेक्नोलॉजी है उसके जरिए ये ज़लज़ले आ रहे हैं। ये America का एक नया हथियार है, ये बाकायदा एक हथियार है। आपको पता है मैंने आपको क्या कहा था कि अगले मरहले में Pakistan और ईरान की बारी है। आपको याद है मैंने कहा था कि अब अगला ज़लज़ला या Pakistan में आएगा या ईरान में आएगा। मैंने आपको एग्जैक्टली ये बात की थी। किसी को यकीन नहीं आ रहा, ये लाइव जैसे ही एंड होगा आप इस लाइव के ऊपर एक लिंक देखेंगे मेरी उस वीडियो का, जिस वीडियो में मैंने आज से 1.5 महीना पहले की बात है, मैंने आपसे कहा था कि तुर्की में होने वाले ज़लज़ले की पेशगोई पहले की गई थी स्वीडन की कॉन्फ्रेंस में कि तुर्की में ज़लज़ला आने वाला है। इस वजह से नहीं कि उन लोगों को पता लग गया था कि ज़लज़ला आएगा, जमीन से ज़लज़ला आएगा, नहीं, उनको यह पता था कि बाकायदा तुर्की पे एक हमला होगा और वो ज़लज़ले की सूरत में होगा। और मैंने आपसे यह भी कहा था नाज़रीन कि अगला नंबर Pakistan का है। आज Pakistan में 7.7 रेक्टर स्केल का ज़लज़ला आया है।
तो आपने देखा कि ये नामी ग्रामी चैनल के एंकर हैं और ये ऐसी बातें कर रहे हैं। सबसे पहली बात तो ये बता दूं कि क्योंकि ये लाइव थे तो इसीलिए 7.7 कह रहे हैं, जबकि असल में 6.6 था। और ये कह रहे हैं कि ये America का कोई हथियार है जिसको HAARP harp के नाम से जाना जाता है। हम उसके बारे में आगे थोड़ा देखेंगे। और ये टारगेट किया गया था पहले तुर्की को, जहाँ पे 7.8 का भूकंप आया था, ज़लज़ला उर्दू है भूकंप का। और फिर अब Pakistan और ईरान को टारगेट करने की बात ये कर रहे हैं। और Pakistan में जो भूकंप आया तब इसको ब्लेम कर रहे हैं कि America ने ही करवाया है, ये जानबूझ के मैन मेड है, प्राकृतिक आपदा नहीं है, ये मैन मेड कैलेमिटी है। खैर, अब इसके बारे में हम थोड़ा आगे डिटेल में देखेंगे। तो ये मैं बता रहा हूँ कि पाकिस्तानियों की सोच जो है ये ऊपर से लेके नीचे तक सारे ऐसा ही कुछ सोचते हैं।
और ये मतलब इसको करेक्ट करने वाला कोई नहीं है। वहाँ पे बात ऐसी है कि ऊपर के लोग जो बोलते हैं या नीचे लोग भी जो बोलते हैं, अगर इनको कोई काउंटर करे तो उनको दरकिनार कर दिया जाता है, उनको साइडलाइन कर दिया जाता है। अब बात ऐसी है कि ये बस Pakistan ही नहीं, ईरान ने भी, इन्होंने ईरान की बात की तो ईरान के भी एक एक्स प्रेसिडेंट रहे हैं, उनका नाम था महमूद अहमदीनेजाद। उन्होंने ये बात कही थी कि यही हार्प या इस तरह के जो हथियार हैं, इसके कारण जो पश्चिमी देश हैं, America हुआ, इंग्लैंड या जो भी वेस्टर्न यूरोपियन देश भी है, वो ईरान का पानी चुरा रहे हैं या ईरान को एक तरह से वहाँ पे ड्राउट की स्थिति, सूखे की स्थिति बना रहे हैं। तो उन्होंने भी क्लेम किया था कि इसी तरह के हथियारों के का यूज़ किया जा रहा है ईरान के ख़िलाफ़। ये 2010 का न्यूज़ है, इसीलिए एक्स प्रेसिडेंट मैंने कहा। अब इसके साथ ही ह्यूगो चावेज़ जो हैं, ये वेनेजुएला के एक्स प्रेसिडेंट रह चुके हैं, वो तो अब इनकी डेथ भी हो चुकी है। इन्होंने भी एक बार क्लेम किया था tectonic weapon caused Haiti earthquake. तो ये 2010 की का न्यूज़ है। इन्होंने भी ब्लेम किया, जैसे वो एंकर ब्लेम कर रहा है America के इस वेपन को। अब ये हार्प की ही बात कर लेते हैं। तो हार्प क्या है, यहाँ पे देख ले, इसका फुल फॉर्म है high frequency active auroral research programme. तो ये बेसिकली आयनोस्फेयर जो है हमारा, जो हमारे एटमॉस्फेयर में लेयर हैं बहुत सारे, उसमें से जो टॉप लेयर है उसके बाद स्पेस शुरू हो जाता है, तो उसको आयनोस्फेयर कहा जाता है। अब आयनोस्फेयर को रिसर्च करने के लिए उसमें बहुत एक प्रॉब्लम्स आती हैं, क्योंकि वहाँ पे सैटेलाइट रुक नहीं सकते हैं, एयर डेंसिटी बहुत ज़्यादा होती है, और जो बलून्स हैं वो जैसे वेदर बलून जिसको कहा जाता है, आपने देखा होगा, अभी न्यूज़ भी आई होगी, America में इस तरह के वेदर बलून को डिस्ट्रॉय कर दिया गया था। तो उसी तरह के बलून को फिर भेजा जाता है, लेकिन बलून के साथ भी स्थिति ये है कि सैटेलाइट के लिए वहाँ पे बहुत ज़्यादा एयर डेंसिटी है और बलून्स के लिए बहुत कम एयर डेंसिटी है। तो इसीलिए वहाँ पे जो एक्सपेरिमेंट करना वो या एक्सपेरिमेंट रिकॉर्ड करना वो थोड़ा मुश्किल हो जाता है रिसर्च के मामले में। तो फिर रेडियो वेव के थ्रू ही वहाँ रिसर्च किया जाता है। अब इस तरह के एंटेनाज यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये एरे ऑफ एंटेनाज है, काफ़ी सारे यहाँ पे 180 के आसपास एंटेनाज बनाए गए हैं। ये एरिया बड़ा है, देखने में तो छोटा लग रहा है। ये अलास्का में, America के एक स्टेट में, तो इस तरह के एंटेनाज आपको नज़र आएंगे। और इन्हीं एंटीना से फिर ट्रांसमिट किया जाता है रेडियो वेव्स को और फिर उस पर रिसर्च किया जाता है। अब इसका जो मिलिट्री यूज है वो क्या है, तो मिलिट्री यूज इसमें अमेरिकन नेवी भी शामिल थी और अमेरिकन एयरफोर्स, और उसका कारण ये था कि कम्युनिकेशन के लिए ये बहुत ही इम्पोर्टेंट एक रिसर्च था, जिसमें आयनोस्फेयर से अगर आप रेडियो वेव निकालते हैं तो जो खासकर लोअर फ्रिक्वेंसी के जो भी रेडियो वेव्स है, जैसे VLF very low frequency या एक्सट्रीमली लो फ्रिक्वेंसी, इस तरह के वेव का यूटिलाइजेशन कम्युनिकेशन के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि अगर इनकी फ्रिक्वेंसी कम रहती है तो ये ज़्यादा डीपर पेनिट्रेट कर सकते हैं अगर कोई ऑब्स्टिकल बीच में है, चाहे वो फिर समुद्री जो भी पानी है जिसके कारण सबमरीन में आप कम्युनिकेशन कर सकते हैं, या फिर दीवारों के पार जाने की स्थिति में जैसे कोई बंकर है तो उसमें भी आप इस तरह के लो फ्रिक्वेंसी वेव के थ्रू कम्युनिकेट कर सकते हैं। तो इसीलिए वहाँ पे मिलिट्री इन्वॉल्व थी। कुछ बातें ये भी कही जाती है कि कुछ मौसम में भी चेंजेज के लिए इस तरह के रिसर्च का इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन वो बहुत ही कॉमन बात है। मौसम में चेंज करना यानी बारिश करवाना, वो UAE भी करवाता है, चाइना भी करवाता है। और ये भी रिसर्च जो है ये अब बंद हो चुका है, मतलब इसमें से मिलिट्री जो है वो बाहर निकल आई है। 2014 की बात है कि इसको शट डाउन करने की बात कही गई थी, डिसीजन लिया गया था, लेकिन बाद में जो है वहाँ का अलास्कन यूनिवर्सिटी उन्होंने इसकी ओनरशिप ले ली, तो अब ये उस यूनिवर्सिटी के पास है। ये अब इसमें कोई मिलिट्री इन्वॉल्व नहीं, इसमें US government भी इन्वॉल्व नहीं है। फिर भी लोगों में ये कॉन्स्पिरेसी हमेशा से चली आ रही है। इवन 2023 की बात है कि हार्प के कारण भूकंप आ रहे हैं। अब अगर इस तरह के भूकंप करवाना ही हो तो इतनी ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत पड़ेगी, जैसे कि लगभग 105 गीगावाट अगर कहें तो उस तरह की एनर्जी के कारण भूकंप में बहुत ज़्यादा एनर्जी रिलीज होती है, ये आप समझ लें। आपको साउंड भी सुनने को मिलेगा और एनर्जी भी बहुत ज़्यादा। इसीलिए जब ज्वालामुखी फटता है तो उसमें भी भूकंप के झटके महसूस किए जाते हैं। और कई ज्वालामुखी जब फटते हैं उनकी इंटेंसिटी एटॉमिक जो वेपन्स हैं उनके बराबर होती है। तो ये भी आप समझ सकते हैं कि इस तरह का जो अगर कोई प्रोजेक्ट है या कोई हमला करना होगा America को तो वो एटॉमिक हथियार के बराबर उसकी प्लानिंग करनी होगी या उस तरह की इंटेंसिटी जनरेट करनी होगी। उसके अलावा कोई और चारा है नहीं।
मैनमेड भूकंप इसी तरह आ सकते हैं। एटॉमिक जो वेपन्स है या फ्रैकिंग में होता है, तो फ्रैकिंग में धरतियों में जब वो पाइप डालते हैं किसी तेल निकालने के लिए, उसमें पानी के थ्रू वो पाइप डाली जाती है, तो उसमें भी हल्का फुल्का भूकंप देखने को मिलता है। लेकिन ओवरऑल एटॉमिक वेपन्स है उससे जो भूकंप आते हैं उनकी इंटेंसिटी ज़्यादा होती है। तो ये आप समझ लें कि ये जितनी भी है कॉन्स्पिरेसी थ्योरी है, America पर के पास ऐसा कोई वेपन नहीं है जो जादुई करिश्मा ये कर सके या फिर फिजिक्स के लॉ के अपोजिट वो काम कर सके, जैसे सिनेमा में दिखाया जाता है, तो वैसा कोई बात नहीं। अब ये पाकिस्तानियों के साथ ये खास प्रॉब्लम है, हमेशा से रही है। आप इसके अब देखें कि Pakistan में इस तरह की जब भी त्रासदी आती है, कोई प्राकृतिक आपदा आती है, ये हाफिज सईद है जो भारत में तो आतंकी डिक्लेयर कर दिया गया है, लेकिन Pakistan में ये इंटेलेक्चुअल है, ये चैरिटी वर्कर है। तो एक समय वहाँ पे जब 2014 की बात है, Pakistan में उस समय भी बाढ़ आया था, तो उसका भी जो ब्लेम है वो भारत पे दे दिया गया था। और हाफिज सईद अकेला नहीं है, ये इसको नॉन स्टेट एक्टर कहा जाता है, असल में इसका भी रिप्रेजेंटेशन है Pakistan में। तो इसके फॉलोअर्स भी काफ़ी हैं और वो फॉलोअर्स फिर इसी के बातों को बिलीव भी करते हैं। उसको वाटर टेररिज्म का नाम दिया गया था। तो ये Pakistan का एक और नमूना है और एग्जाम्पल है। देख लें, ये जो एक आतंकी है वो भी यही बात कर रहा है जो कि वहाँ का एक एंकर बात कर रहा है। उसके साथ ही ये यहाँ पे देखें मिनिस्टर, वो भी ऐसे ही बात कर रहे हैं। Pakistan minister blame India for Karachi heat wave. तो ये 2015 की बात है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी देखने को मिली थी। भारत में भी बहुत ज़्यादा गर्मी इस तरह की देखने को मिलती है, खासकर अप्रैल मई जून के महीनों में। तो उसमें भी ये ब्लेम कर रहे हैं कि राजस्थान में जो कोल पावर प्लांट है उनकी गर्मी ये कराची चली जाती है और भारत उसको भेज देता है किसी मतलब जादुई तरीके से। तो ये वहाँ के मंत्री भी ऐसे ही हैं, वहाँ की जनता भी ऐसे ही है, वहाँ की मीडिया भी ऐसे ही है, और आतंकियों को तो चैरिटी वर्कर बनाते ही हैं। तो ये पूरा माहौल है Pakistan का। ये कोई भी अकाउंटेबिलिटी लेना नहीं चाहते हैं। इनके यहाँ बाढ़ जो आते हैं उसके बाद इन्होंने कभी भी बाढ़ से बचाव के लिए बांध बनाने की बात नहीं की। कुछ बांध बने भी हैं छोटे मोटे, लेकिन ओवरऑल पिछले साल भी इतनी बड़ी बाढ़ की त्रासदी वहाँ पे आई थी, उसके बाद भी कोई वहाँ पे अकाउंटेबिलिटी नहीं है। सरकार ऐसा कुछ नहीं कर रही है कि अगले बार फिर इस तरह के बाढ़ से बचाव किया जा सके, या फिर भूकंप में जो इन एक्टिविटी होती है या फिर जो एक कहे भारत ने मदद भेज दी तुरंत, तुर्की और भी देश आए थे, उसके बाद रिकंस्ट्रक्शन की बात की जाए तो रिकंस्ट्रक्शन भी Pakistan में वैसा देखने को नहीं मिलता है। वहाँ तो अभी देख ले कि क्या माहौल चल रहा है, इमरान खान इमरान खान, नहीं तो IMF। और ये एक और कॉन्स्पिरेसी है कि IMF Pakistan को लोन नहीं देना चाहता है क्योंकि वो चाहता है Pakistan अपने एटमी हथियार हटा दे। तो वहाँ के मीडिया में ये सारा कुछ चल रहा है और उसका भी ब्लेम ये दिया जाता है कि IMF Bharat के कहने पे Pakistan को लोन नहीं दे रहा है। तो अब ये सारा कुछ कहें कि Pakistan की अपना ओवरऑल जनता की IQ जो है वो कम से कम होती जा रही है दिन पर दिन प्रतिदिन, और वहाँ पे जो क्राइसिस है वो बढ़ते चले जा रहे हैं। खैर इनका अपना तरीका है, जैसे रहें, भारत को नुकसान ना हो, बस यही एक बात है। और कोई वो अपना कैसे भी जीवन व्यतीत करे, इससे हमें कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन यही बात मैं आपको कहना चाह रहा था, ये एक इंटरेस्टिंग उस एंकर का वीडियो लगा तो इसीलिए मैं आपके सामने रखना चाह रहा था। तो अभी के लिए इतना ही, अगले बार फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्ते, जय हिंद।